नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Anjali News Corner में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। जाने क्यों हमें आंसू बहाना है आता, जाने क्यों हाले दिल बताना नहीं आता, क्यों साथी बिछड़ जाते हैं हमसे, शायद हमें ही साथ निभाना नहीं आता। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं और प्यार भरी बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। परीक्षा उन्हीं की होती है जो उसके लायक होते हैं। आशावादी लोग उलझी राहों में भी अपनी मंजिल तलाश कर ही लेते हैं। एक सकारात्मक क्रिया करने के लिए तुम्हें एक सकारात्मक दृष्टि रखनी पड़ेगी। अपने सपनों को पूरा करने की जिद को पकड़ो, नहीं तो कोई और तुम्हें अपनी जिद को पूरा करने के लिए काम पर रखेगा। जिंदगी में पछतावा करने से कुछ हासिल नहीं होता। पछतावा करना छोड़ दीजिए, बल्कि कुछ ऐसा करो कि लोग आपको छोड़कर पछताएं। उनके पीछे एक दिन काफिला होता है जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है। हमेशा आप इतने छोटे बनिए कि हर व्यक्ति आपके साथ बैठ सके, और आप इतने बड़े बनिए कि आप जब उठें तो कोई बैठा ना रहे। सफलता का रहस्य है आत्मविश्वास का होना। सफलता एक लड़ाई है आपकी खुद के साथ। भगवान से वो मांगो जिसके आप हकदार हो, वो नहीं जो आप चाहते हैं। दुनिया को अपने सपने सुनाओ नहीं, बल्कि पूरा करके दिखाओ। जिंदगी में सूर्य की तरह चमकना है तो उसकी तरह जलना भी सीखो। कल के लिए सबसे अच्छी तैयारी यही है कि आप आज अपना सर्वश्रेष्ठ दें, परफेक्ट दीजिए। अगर कुछ आपको आज कष्ट दे रहा है तो वो कल आपको मजबूत भी करेगा। किसी का पीछा करना बंद करो, जो आपकी परवाह करता है वो आपके साथ चलेगा। बड़ी शिद्दत से निभाओ अपना किरदार इस जिंदगी में कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहे। हर पल हर लम्हा खुशी ढूंढो, जिंदगी बहुत ही छोटी है, जीने की वजह ढूंढो। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है आज का डार्क ग्रीन और शुभ अंक रहने वाला है नंबर पाँच। आज का दिन आपके लिए किसी फिजूल की बात में उलझकर परेशान या तनावग्रस्त होने का नहीं है। हाँ, अगर कोई परेशानियां चल ही रही हैं तो वे जल्द ही हल हो जाएंगे। असमंजस की स्थिति हो सकती है, किसी एक्सपर्ट या काउंसलर से सलाह करें। किसी पुराने जानकार से मुलाकात भी हो सकती है। आज आपको किसी नए अवसर से अवगत भी करवाएगा आज का दिन, यानी कि सितारे जो हैं आपके लिए नए मौके तलाश कर लेकर आएंगे, जिससे आपको अपनी जो योग्यता है उसको शो करने का आपको बहुत ही अच्छे अवसर मिल सकते हैं।
आज किसी बात को लेकर थोड़ी बहुत परेशानियां रहेंगी। ये जो परेशानियां हैं स्पेशली आपके घर से रिलेटेड भी हो सकती है, किसी भी तरह का तनाव भी हो सकता है जिससे कि आपकी आज सिर दर्द या फिर माइग्रेन जैसी स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। तो ज़्यादा टेंशन लेना बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है, इसलिए मत लीजिएगा टेंशन। इसके साथ ही धार्मिक संस्था के प्रति आप तन और मन से सहयोग देंगे, आपको खुशी बहुत मिल पाएगी। साथ ही समाज में भी मान सम्मान की बढ़ोतरी नजर आ रही है आपकी। अगर प्रॉपर्टी खरीदने के लिए आप कोई प्रयास कर रहे थे काफ़ी देर से, तो आज का दिन बहुत ही शुभ है। अरे आज अगर कुछ खरीदना चाहते हैं तो खरीद लीजिए, आज उस पर अपना ध्यान फोकस कीजिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन अपने अहम और क्रोध पर काबू रखें, इनकी वजह से आपके कई काम बिगड़ सकते हैं। दिखावे की वजह से फिजूल की जो फिजूल खर्ची है भी हो सकती है आपकी, यानी कि चादर देकर पैर पसारिएगा। बच्चे आज कुछ ज़्यादा ही खर्चा करवा सकते हैं आपका। आज का दिन हर तरफ से सहयोगात्मक भी रहेगा, पॉजिटिव भी रहेगा, वातावरण ठीक रहेगा, बस आपकी जो है मन की टेंशन रहेगी। लोग खुद आपकी मदद के लिए आगे आएंगे, किसी को आपकी बातों और विचारों से काफ़ी प्रेरणाएं मिल सकती हैं, स्पेशली जहां पर आप काम करते हैं। आज आपको अपनी छवि को मजबूत बनाना चाहिए और बहुत ही अच्छा समय है अगर आप अपने इमेज को निखारती हैं, अपने आप को अपडेट करते हैं। आपका अपने प्रियजनों के साथ समय बहुत ही बढ़िया से गुजर पाएगा आज के दिन। आज का दिन समाज सेवी संस्थाओं के साथ मदद में बीत सकता है। धर्म कर्म से रिलेटेड कार्य में भी आपकी रुचि बनी रहेगी और युवा वर्ग अपनी मेहनत के अनुरूप शुभ परिणाम मिलने से तनाव मुक्त हो सकते हैं। स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई के प्रति लापरवाही मत बरतिएगा, आज उनके लिए स्पेशली है। किसी नज़दीकी रिश्तेदार के साथ मनमुटाव हो सकता है, ऐसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। जैसा कि मैंने शुरुआती कहा था कि रिश्तेदारियों में ऐसा कुछ हो सकता है जिससे आपका जो सिर दर्द है या फिर माइग्रेन है वो शुरू हो सकती है। थोड़ी सी सावधानी बरतिएगा, रिश्तों को बिगड़ने से बचा लीजिएगा, वरना अगर रिश्ते एक बार बिगड़ गए तो फिर वो वैसे नहीं जुड़ते जैसे पहले होते हैं। तो इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। बिजनेस और करियर की बात करते हैं तो सितारे कहते हैं कि मार्केटिंग से रिलेटेड कार्यों में आज ज़्यादा समय स्पेंड कर पाएंगे, यानी कि आप आज घूमते फिरते रहेंगे मार्केटिंग में और अपने संपर्क सूत्र को भी मजबूत बनाएंगे। सभी आज आपसे बहुत ही खुश होंगे, आपकी मार्केटिंग बहुत बढ़िया जाएगी, इनसे आपको काफ़ी हद तक लाभ मिल पाएगा। आय में बहुत ही बढ़ोतरी देखने को एकदम से मिल सकती है। सरकारी सेवा में जो काम करते हैं, गवर्नमेंट जॉब्स वाले व्यक्ति, उनको अपने बेहतरीन परिणाम देने से उपलब्धि प्राप्त हो सकती है। ये बहुत ही बढ़िया बात है।
आज आपकी टीम आपके साथ काम करेगी और साथ ही में आपके काम से वो बहुत कुछ सीख सकती है, क्योंकि आप इन चीज़ों में एक्सपर्ट हैं। वे मदद के लिए आपके पास आएंगे और आप उनकी भरपूर मात्रा में मदद भी कर ही पाएंगे। नए प्रभावशाली संपर्क आपके बनेंगे। बिजनेस में आपको जो है बहुत ही ज़्यादा लाभ देखने को मिल रहा है। आपको जो है एडवर्टीजमेंट करनी चाहिए, उसमें बहुत फ़ायदा है। वर्तमान स्थितियां आपके पक्ष में रहेंगी। आज जो है जिनका काम रेडीमेड सूट्स का है उनको बहुत ही फ़ायदा मिल सकता है। सितारे कहते हैं कि आज आपकी आय जो है पहले से ज़्यादा डबल देखने को मिलेगी। आपके सभी काम सफलतापूर्ण संपन्न होते चले जाएंगे। किसी भी तरह की रुकावट देखने को नहीं मिल रही है। काम असाधारण रूप से शानदार ही होगा। आपको अपना काम पसंद भी आएगा और औरों को भी आपका काम बेहद पसंद आएगा। आज आपके बॉस कुछ नवीनीकरण के उपलक्ष्य में कुछ सोच विचार कर सकते हैं, जिससे आपकी राय लेंगे और आपकी राय बहुत ही अहम भूमिका निभाएगी। इसलिए अपनी राय भी सोच समझ कर दीजिएगा और बॉस की प्रसन्नता आपको जो है पद प्रतिष्ठित कर सकती है, आपकी प्रमोशन को दिलवा सकती है। तो इस बात का आपको मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। तो ये थी बिजनेस और करियर की बात। और अब बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ आज की कहती है कि घर और परिवार से रिलेटेड सभी कामों में जीवन साथी का भरपूर आपको साथ मिलने वाला है और आपसी भावनात्मक संबंध भी आपके बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनते नजर आएंगे। आपका साथी आपकी कंपनी से प्यार करता है, यानी कि जहाँ पर आप काम करते हैं या फिर आपका बिजनेस है जहाँ पर आप अपने साथी को प्यार का एहसास करवाते हैं। आज आपका साथी आपकी कंपनी से प्यार करता है, यानी कि उनको आपका साथ बेहद पसंद है, तो उनके साथ काफ़ी हद तक समय गुजारिए। आप अपने साथी को प्यार का एहसास करवाते रहिएगा। साथ साथ में अपने प्रेमी से बातें करें, वे आपको कोई राज की बात भी बता सकते हैं। आपका साथी आपके साथ अपनी रुचियों को साझा करना पसंद करेगा कि उनको क्या-क्या किस-किस चीज़ों में इंटरेस्ट है, क्या वो लाइक्स करते हैं। तो आप भी अपनी चीज़ें शेयर कीजिए। ऐसे दोनों में जो संबंध है बहुत ही मजबूत बनेंगे पहले से ज़्यादा। परिवार के साथ मनोरंजन और डिनर के लिए जाना आज यादगार पलों में शामिल हो सकता है। पति पत्नी के संबंधों में इसे नज़दीकियां भी आएंगी। बच्चे जो हैं वो भी बहुत ही खुश रहेंगे आज के दिन। बात करते हैं अब आपकी हेल्थ के बारे में। तो हेल्थ कहती है हेल्थ आपकी एकदम ठीक रहेगी, लेकिन हाँ वर्तमान वातावरण की वजह से लापरवाही नहीं बरतनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। आपको पैर के पंजे या टखनों में मोच आ सकती है। धूम्रपान या अन्य कोई बुरी लत को छोड़ने का समय है, छोड़ दीजिए वरना सेहत को बहुत नुकसान हो सकता है। वंशानुगत संबंधी रोग पुनः उठ सकते हैं, इसलिए लापरवाही मत बरतिएगा। दिनचर्या को सुव्यवस्थित कीजिए, अपनी दिनचर्या में योगाभ्यास को जोड़िए तो बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। तो आज आपके लिए जो है विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है शिव परिवार की पूजा करनी चाहिए। और हाँ, जिनकी शादी नहीं हो रही है वो तो आज शिव परिवार की पूजा ज़रूर करें, माँ पार्वती की पूजा अवश्य कीजिएगा और शिव चालीसा का पाठ करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।